Hello guys, welcome to my channel G G T lectures. तो गाइस कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास इलेवन ट्वेल्थ की जो है ग्रामर, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है गाइस। हमारे यूट्यूब चैनल पे आप जहाँ तक भी देखेंगे तो आपको बहुत कम इससे रिलेटेड जो है वीडियो मिलेंगी कि इंग्लिश ग्रामर का कोर्स आपको कंटिन्यू कराया जा सके। तो देखिए मैं आपको एक सीरीज़ वाइज कराऊंगी। पहले हम करेंगे लेटर, फिर हम करेंगे रिपोर्ट, फिर एडवर्टाइजमेंट, पोस्टर, नोट मेकिंग। ये हमारे बहुत सारे टॉपिक हैं जो क्लास इलेवन ट्वेल्थ में जो है हमारे पेपरों में आते हैं। खास करके इलेवन ट्वेल्थ या फिर टेंथ में तो ग्रामर रिलेटेड कमी चीज़ें आती हैं, इलेवन ट्वेल्थ के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट हो जाता है। तो हम आज उसी को डिस्कस करेंगे। तो देखिए फर्स्ट लेटर जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफ़ी बार पेपरों में आया हुआ है, जो कि है लॉलेस एक्टिविटी के खिलाफ हमने जो है पुलिस कमिश्नर को क्या लिखना है, नोटिस लिखना है, ओके, यानी लेटर लिखना है। तो देखिए हम क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है, यू आर कौशल, यानी अगर लड़के हैं तो आप कौशल लिख सकते हैं, ऑब्लिक दे रखा है कामनी, लड़की हैं तो आप कामनी लिख सकते हैं। गवर्नमेंट इंटर कॉलेज, ठीक है, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज में आप पढ़ रहे हैं। डोईवाला, जो कहाँ पर है, डोईवाला में है, डोईवाला एक जगह का नाम है। Write a letter to police commissioner about many lawless activities going outside of school campus, ठीक है। तो हमने क्या करना है, स्कूल कैंपस के बाहर चल रही जो है अनैतिक गतिविधियों के खिलाफ जो है पुलिस कमिश्नर को जो है पत्र लिखना है कि आप उसको जो है मेंटेन कर सकें। तो यानी इस लेटर के माध्यम से हम पुलिस कमिश्नर को ये बताएंगे कि हमारे स्कूल के बाहर जो है लॉलेस एक्टिविटीज़ चल रही हैं, तो आप जो है हमने प्रिंसिपल से कई बार शिकायत कर दी है, परंतु उनने हमारे इस टॉपिक पर जो है ध्यान नहीं दिया है, इसलिए हम आपसे कहते हैं कि हमारे स्कूल के बाहर दो पुलिस कमिश्नर भेजें, जिससे कि हमारा स्कूल की जो है बाहर जो है लॉलेस एक्टिविटी जो है मेंटेन रहे, यानी लॉलेस एक्टिविटी ना हो। तो इसके लिए हमने जो है लेटर लिखना है। तो लेटर हमारे पास थ्री पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। फर्स्ट पार्ट में हम लिखेंगे कि हम किस चीज़ के लिए वो लेटर लिख रहे हैं। सेकंड पार्ट में हम पूरी जो डिस्कशन होगी, यानी उस बात को किस चीज़ के हमने लेटर लिखा, क्या मजबूरी पड़ी, सारी मजबूरी अपनी बताएंगे। थर्ड में हम उससे उनका उसका कंक्लूजन निकाल के ये बताएंगे कि हमने उस आ, को रोकने के लिए किस तरीके से हम कदम उठाने जा रहे हैं, जिससे कि हमने उनको जो है लेटर लिखा। ओके, थ्री पार्ट में डिवाइड होगा। हिंदी आप समझ ही गए होंगे किस तरीके से यहाँ पर से आएगा, तो वही आज हम जो है डिस्कस करेंगे। तो देखिए सबसे पहले बात आती है कि हम लिखेंगे यहाँ पर से, मैं आपका सबसे पहले बात आएगी हम जो हमें एड्रेस दिया होता है एड्रेस लिख देते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमें एड्रेस क्या दिया हुआ है, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज, ठीक है, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज। फिर नीचे से आ जाएगा जगह का नाम क्या है, डोईवाला। फिर आप देखेंगे जब आप लिख रहे हैं उस दिन की डेट डालेंगे सबसे पहले। तो देखिए यहाँ पर से मैं डाल देती हूँ गवर्नमेंट इंटर कॉलेज, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज, और जगह का नाम क्या दिया हुआ है, डोईवाला। ओके, फिर देखिए यहाँ पर से एक लाइन आप गैप छोड़ेंगे, सेकंड लाइन में आप लिखेंगे डेट, और डेट भी किस तरीके से लिखी जाती है उस बात में गौर करना पड़ेगा। ओके, सितंबर जैसे मान लेते हैं हमने यहाँ पर से सितंबर किया, फिर आप अक्टूबर की भी डाल सकते हैं जबकि भी डालना चाहें, सितंबर अक्टूबर, जबकि आपको डेट डेट पसंद है आप तब की डेट डाल दीजिए, यानी जब आप इस लेटर को लिख रहे हैं उस दिन की डेट डालनी है। ओके, और यहाँ पर से ये नहीं लगाना है, और यहाँ पर से मान लेते हैं हमने लिख दिया थ्री, और यहाँ पर से कॉमा करके हम लिख देंगे two thousand twenty one. Okay, फिर आप क्या करेंगे, एक लाइन का गैप देंगे, फिर आप लिखेंगे फर्स्ट हमारे पास जो लिखते हैं हम उसमें किसका एड्रेस आता है, जो हमें किस में दिया होता है, लेटर में दिया होता है। सेकंड डेट आती है, फिर एक लाइन का गैप होता है, थर्ड लाइन में हमारे पास क्या आ जाता है, जिसको हमने जो है लेटर लिखना है। ओके, जैसे हम लिख लें लिख रहे हैं the police commissioner, C O M M I S S I O N E R, ठीक है, द पुलिस कमिश्नर, या नीचे से हम लिखेंगे क्या, पुलिस डिपार्टमेंट, पुलिस डिपार्टमेंट। फिर देखिए पुलिस डिपार्टमेंट आप कहाँ रहते हैं, यानी आप उत्तराखंड में रहते हैं तो आप लिख देंगे उत्तराखंड, या फिर आप जहाँ भी रहते हैं उस जगह का क्या लिख देंगे, नीचे से नाम लिख देंगे। ओके, तो जहाँ मैं रहती हूँ वहाँ उत्तराखंड है, तो मैंने नीचे क्या लिख दिया, उत्तराखंड। बाकी आप जिस जगह के भी रहने वाले हैं, यूपी, यूके, यूके तो मैंने लिख दिया, तो यूपी में जहाँ भी रहते हैं, आप जिस स्टेट का आपका बोर्ड है तो उस स्टेट का आप नीचे से लिख देंगे उत्तराखंड, जैसे मैंने लिखा हुआ है। ओके, तो फिर आता है हमारे पास क्या होता है, देखिए इस लाइन में हमने, इस सीरीज़ में हमने लिखा, तो यानी यहाँ से, यानी ये हमारे पास जो सीरीज़ थी इसे थोड़ा साइड हट के एक लाइन छोड़ के हम क्या लिख देते हैं, सब्जेक्ट, यानी थोड़ा अच्छा लिखना चाहिए हमारा लेटर, जिससे कि जो है हमारे पास टीचर होगा उसका ध्यान जो है हमारे लेटर की ओर ज़्यादा अच्छे से आकर्षित हो। तो देखिए यहाँ पर से हम क्या सब्जेक्ट है, complaining against, complaining against lawless, lawless activities, complaining against lawless activities going outside of school campus, ठीक है। यानी इसका मतलब क्या हो गया, हमारा यहाँ पर जो सब्जेक्ट है इन लेटर लिखने का वो क्या है, कंप्लेन करना किसके लिए, स्कूल के बाहर चल रही अनैतिक गतिविधियों के खिलाफ। ओके, तो ये हमारे पास आज का टॉपिक है लेटर के लिए। तो इतना हमने लिख दिया यहाँ पर से सब्जेक्ट। फिर हम लिखेंगे क्या, इसी सीरीज़ में हम आगे बढ़ते हुए क्या, ये जो हमारी सीरीज़ चल रही थी इसी सीरीज़ में आगे बढ़ते हुए सब्जेक्ट लिखने के बाद एक लाइन गैप करेंगे, उसके बाद हम लिखेंगे यहीं पर से क्या, सर। ओके, फिर देखिए सर लिख दिया, अब डायरेक्ट यहाँ से नहीं लिखेंगे, थोड़ा यहाँ पर से गैप करके लिखेंगे क्या, I would यानी उनका ध्यान आकर्षित करना चाहती हूँ। मैं यहाँ पर से क्या लिखूंगी, मैं आपका दयालु ध्यान केंद्रित करना चाहती हूँ किस पे, अपने स्कूल के बाहर चल रही लॉलेस एक्टिविटी के खिलाफ, ठीक है। यानी उनका ध्यान हम क्या करना चाहते हैं, केंद्रित करना चाहते हैं। ये हमारे पास फर्स्ट पैराग्राफ में आएगा। ओके, तो देखिए हम क्या लिखेंगे, I would like to draw, ठीक है, I would like to draw your kind attention, your kind attention, attention towards lawless activities going outside of activities. बहुत सारी एक्टिविटी है, कोई एक एक्टिविटी तो है नहीं जो हम ई एस ना लगाएं। तो क्या आ जाएगा, I would like to draw your kind attention towards lawless activities going, ठीक है, क्या आ जाएगा, going outside of, going means जो चल रही है, going outside of school campus, ठीक है, तो ये हमारे पास आ जाएगा। उसके बाद आप देखिए ये हमारा हो जाएगा फर्स्ट पैराग्राफ। ओके, तो देखिए फिर हम क्या लिखेंगे, आपने यहाँ पर से इतनी गैप इधर इतनी गैप इधर पे नहीं छोड़नी है, आपके पास लाइनिंग वाले पेज आएंगे। अगर लाइनिंग वाले पेज नहीं आ रहे हैं तो आप क्या करेंगे, एक कोने से स्टार्ट करेंगे लिखना, ठीक है, एक कोने से स्टार्ट करा, ये तीनों चीज़ आ गई, थोड़ा सा गैप दे के आप सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर उसी सीरीज़ में जो वहाँ पर ये सीरीज़ चल रही थी वहीं पर आप सर लिखेंगे, थोड़ा सा गैप दे के फिर आप क्या लिखेंगे, अपना फर्स्ट पैराग्राफ लिखेंगे। ओके, फिर देखिए सेकेंड पैराग्राफ जो हमारा आता है वो किस तरीके से शुरू होता है। तो यहाँ पर से हम क्या करते हैं, फर्स्ट पैराग्राफ कंप्लीट हो गया, इसके बाद थोड़ा सा साइड में हम यहाँ पर से जगह देंगे, यानी ये चीज़ आपके सर के नीचे से ही आनी चाहिए। ओके, तो यानी आपने ये लिख दिया, फिर आप कहेंगे थोड़ा सा यहाँ पर से गैप देंगे, फिर हम यहाँ पर से सेकंड पैराग्राफ स्टार्ट करेंगे, तो देखिए क्या आ जाएगा, काइंडली our school is situated. अब आप सेकंड पैराग्राफ में अपनी सारी जो है दुविधा बताएंगे या फिर क्या क्या आपको प्रॉब्लम हो रही है, तो किसके लिए आप पत्र लिख रहे हैं, तो यही सब हम जो है सेकंड पैराग्राफ में लिखेंगे। ओके, तो देखिए क्या आ जाएगा, kindly our school is situated, kindly our school is situated on the highway where arriving, arriving means क्या होता है, आना, ठीक है, अराइविंग स्पेलिंग हो जाती है A R R I V I N G, where arriving lawless boys, यानी अनैतिक लड़के, लॉलेस बॉयज इज नेचुरली, ये हो जाएगा, ठीक है। काइंडली अवर स्कूल यानी हमारा विद्यालय जो है कहाँ पर सिचुएटेड है, यानी बना हुआ है या फिर स्थित है कहाँ, आप कहेंगे हाईवे पर, जहाँ पर लॉलेस लॉलेस बॉयज़ का आना जो है नेचुरल है, ठीक है। This lawless boys are this this, ठीक है, लॉलेस बॉयज़ आर, अब एक तो होगा नहीं जो हम इस लगाएंगे, तो यहाँ पर से बहुत सारे होंगे, तो यहाँ पर से क्या आ जाएगा, बॉयज़ आर डूइंग Doing lawless activities activities some immoral boys stand outside of कहाँ, स्कूल कैंपस आ जाएगा, ठीक है। Some immoral boys stand outside, तो सम इमोरल, इमोरल मीन्स क्या हो जाएगा, अनैतिक लड़के। जैसे अमर से हमने लिखा था लॉलेस बॉयज, यानी some immoral boys are stand, stand means क्या हो जाएगा, खड़े होने होते हैं, ठीक है। Some immoral boys, boys stand outside of school campus, यानी स्कूल कैंपस के बाहर, ठीक है। फिर क्या आ जाएगा, they commit, commit C O M M I T, spelling क्या हो जाती है, C O M M I T, they commit shameful comment, यानी बोलना, बोलने को हम यहाँ पर से कमिट यूज़ करा, कमेंट मीन्स आप जाते हैं टिप्पणी कहते हैं जिसे हम, ठीक है। They commit shameful comment on, कहाँ, they full, they commit shameful comment on girls. फिर यहाँ पर से आ जाए गर्ल्स फील अनसिक्योर, ठीक है। अनसिक्योर की हमारे पास स्पेलिंग क्या हो जाएगी, U N S E C U R E, girls feel unsecure in their presence, T H E I R, presence means होता है उपस्थिति, P R E S E N C E इसकी स्पेलिंग हो जाती है। Girls feels unsecure in their presence, ठीक है। They fee they fear to go to alone from school, okay, यानी पहले हम लिख लेते हैं, they fear to go to alone, go to alone, they fear to go alone to home, to home from school, ठीक है। तो देखिए हमने यहाँ पर टेंस के अकॉर्डिंग बनाया है। देखिए क्या लिखा, they fear to go to alone from home, go to home from school, यानी वे स्कूल से घर जाते समय क्या करती हैं, डरती हैं, ओके। फिर यहाँ पर से आ जाएगा हमारे पास students of school have been affected by their lawless boys, यानी स्कूल के जो बच्चे हैं अफेक्टेड यानी प्रभावित हो चुके हैं किनसे, लॉलेस लड़कों से। तो यहाँ पर से क्या आ जाएगा, स्टूडेंट्स ऑफ स्कूल, या फिर लिख सकते हैं बॉयज़ ऑफ स्कूल, या फिर students of school have been, एक चीज़ तो है नहीं तो बहुत सारे हैं, तो क्या आ जाएगा, हैव बीन अफेक्टेड। अफेक्टेड की स्पेलिंग हो जाती है A F F E C T E D. Students of school have been affected by their lawless By their lawless boys, ठीक है। फिर आ जाएगा they take drugs and wine with them outside of school campus, ठीक है। यानी जो हमारे स्कूल के लड़के हैं वह इन लॉलेस लड़कों के साथ क्या करते हैं, ड्रग्स यानी ड्रग्स लेते हैं और वाइन पीते हैं। तो यहाँ पर से क्या आ जाएगा, दे टेक, टेक यानी लेना, drugs and wine, they take, they takes drugs and wine with them. Them हमने किसके लगाया है, लॉलेस बॉयज़ के लिए। ऊपर बात चल रही है तो हम देम लगाएंगे, यानी कि बार बार आप टेंस के अकॉर्डिंग टेंस की धज्जियाँ उड़ाए बिल्कुल लिखे जा रहे हैं कि क्या लॉलेस बॉयज़ लॉलेस बॉयज़, लेकिन वहाँ पर नहीं आएगा। लेकिन यहाँ पर से हम कमेंट जो हमारे पास टेंस है उसके अकॉर्डिंग हमने लिखा तो ऊपर उनकी जिक्र चल रहा है किसका, लॉलेस बॉयज़ का, तो बार बार लॉलेस बॉयज़ लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर से हमने लिख दिया देम, ठीक है। आउटसाइड ऑफ स्कूल क्या हो जाएगा, outside of school campus, boys of school, boys of, boys of school have become their friend, have become their F R I E N D. अब देखो क्या हो जाएगा यहाँ पर से इसका मीन, यानी स्कूल के जो लड़के हैं वह इन लॉलेस बॉयज़ यानी लॉलेस बॉयज़ का क्या हो जाए, बन गए हैं, फ्रेंड बन चुके हैं। ओके, तो देखिए बिकम देयर फ्रेंड. ओके, फिर यहाँ पर से क्या आ जाएगा, simple and innocent students fear to them. किस, किससे डरते हैं, देम मीन्स हो जाएगा उन्हीं के लिए हम लगा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर से आ जाएगा simple and innocent students fear to them, ठीक हो जाएगा। फिर क्या आ जाएगा, एज अ रिजल्ट, यानी पूरा जो हमने सब लिखा तो इसमें क्या आ जाएगा, as a, as a result there, as a result they have spoiled surrounding of school, यानी स्पॉइल जो हमारे पास स्कूल के चारों ओर का वातावरण है इनने क्या कर दिया, स्पॉइल यानी ख़राब कर दिया है, बिगाड़ दिया है। तो यहाँ पर से क्या लिखेंगे, as a result they have spoiled surrounding of S U R R O U N surrounding, ठीक है, सराउंडिंग ऑफ स्कूल। फिर आप क्या लेंगे, ये हमारे पास हो गया। फिर आप इसी में क्या ऐड कर देंगे, we have complain to principal several time but they ignore is this matter. तो हम क्या लिखेंगे, we have C O M P L A I N E D complain की स्पेलिंग हो जाती है। तो we have complain to principal, P R I N C I P A L, spelling ध्यान में रख के जो है ये याद करनी पड़ेगी, तभी आप जो है पेपर में सही स्पेलिंग आएगी। क्या आ जाएगा, they have complain to principal several time. Several की स्पेलिंग क्या हो जाती है, S E V E R A L, several time, but they ignores this this matter. ठीक है, ये हमारे पास हो गया। फिर देखिए लास्ट पैराग्राफ आपका जो आ जाएगा, लास्ट पैराग्राफ में आप क्या लिखेंगे, I therefore request you to, I I therefore request, R E Q U E S T, I therefore request you to send to send to policeman outside of school campus and to maintain and to maintain law condition. यानी अभी हम इनको समझेंगे। फिर आपने क्या करना पड़ता है, सीबीएसई पैटर्न के अकॉर्डिंग या फिर और जिस भी स्टेट के हमारे पास बोर्ड हो जाते हैं, जैसे यूके बोर्ड हो गया, Bihar board, Rajasthan board, UP board, सभी बोर्ड में क्या है एक न्यू पैटर्न स्टार्ट हुआ है। पहले हमारे पास सीबीएसई बोर्ड के अलावा हम क्या करते थे, लेटर लिखना इधर साइड से स्टार्ट करते थे, यानी बाएं साइड से हमने लेटर लिखना स्टार्ट करा, उसके बाद वो लेटर हम किधर साइड ख़त्म करते थे, दाएँ साइड ख़त्म करते थे। लेकिन लेकिन न्यू पैटर्न के अकॉर्डिंग हमारे पास क्या हो गया है, हम उस लेटर को जो है एंड किस साइड पे करेंगे, लेफ्ट साइड में ही करेंगे। यानी ये जो हमने लिख दिया मेंस मेंटेन लॉ कंडीशन, उसके बाद आप क्या करेंगे, इधर ही साइड बाएं में आप लिख देंगे you are sincerely या फिर you are faithfully X Y Z, या फिर आपको जो ऊपर नाम दिया था क्या कौशल या फिर कामिनी, आप उनमें से दोनों में से जो भी नाम चाहें वो लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारा आज का लेटर हो गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट है गाइस, काफ़ी बार पेपरों में आया हुआ है, मैंने आपको सारे इसमें जो है कवर करवा रखा है अच्छे से। टॉपिक देखिए, ये हमारे पास हो जाएगा फर्स्ट पैराग्राफ, यहाँ पर से सेकंड पैराग्राफ स्टार्ट हुआ था जहाँ पर हमने अपने बारे में बताया था, और आई देयरफॉर से हमारे पास थर्ड पैराग्राफ हुआ था। तो आपने लिखना नहीं है कि फर्स्ट सेकंड थर्ड पैराग्राफ, आपने बस इतना समझ में आना चाहिए कि हमने तीन पैराग्राफ बनाए हुए हैं। ओके, तो अटेंशन वाला था तो यहाँ पर से थोड़ा इधर से लिखेंगे तो अब ज़्यादा बेटर रहेगा। और यहाँ पर थोड़ी जगह छोड़ के काइंडली वाला स्टार्ट करेंगे, जहाँ पे अपनी पूरी कंडीशन बताएंगे क्या कंडीशन आपकी रही। उसके बाद फिर थोड़ी सी जगह छोड़ के आपका थर्ड पैराग्राफ करेंगे जिसमें आपको जो भी चीज़ है वो आप कहना चाहते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा आज का लेटर जो है, आज के लेटर का एंड होता है। अगर आपको video aachi lgi हो तो लाइक शेयर एंड subscribe करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.